मैं तो प्रदान मंत्री जी की विजिट को देख रही हूँ और मुझे लगता है कि प्रदान मंत्री जी ने जो लक्षे द्वीप यात्रा की उससे देश, दुनिया सबको परिचित कराया कि भारत में कितने सुंदर स्थल है और जो समुद्र के किनारे जिन लोगों को जाने का बीच पर चलने का शौक है उस सब के लिए भी बहुत सारे स्थान भारत में है माल्दी है तो लक्षद्वीप भी है बहुत नस्दीक है अंडमन्स भी है और हिमाले की उचाई भी है और हिमाचल प्रदेश से लेकर ले लदाक भी है तो भारत में तो विशाल रिदे वाला भी है और विशाल सोच वाला स्थान भी है और भारत को समझने के लिए एक विशाल द्रिष्टी कोण की भी आवशकता है कोई फरक नहीं पड़ता मैं उन जैसी चीजों पर ध्यान नहीं देती सिर्फ एक ही बात पर ध्यान देना है कि भारत की गौरवानवित इतिहास पर गार्व भी करना है और भारत को एक आत निर भर और विशित राष्टी बनाने के लिए जुभी कदम अठाने है भारत पोछ ‫थाएगा अगर आतनिर्भर भारत की बात की जाए तो भारतियों को अपने देश के विशे में ज्ञान भी होना चाहिए और भारत की पहचान भी होनी चाहिए और भारत के जितने यात्रा स्थल है वहाँ यात्रा भी करनी चाहिए